अब हम लोग जानेंगे India that is Bharat. ठीक है, जैसे हम लोग पूरे के पूरे Bharat के संविधान को अगर पढ़ने का प्रयास करें तो हम प्रारंभ कहाँ से करेंगे? Article वन से, अनुच्छेद एक से, आखिर वहीं से तो हम प्रारंभ करेंगे। जितने भी आर्टिकल हैं या शेड्यूल हैं पूरे के पूरे, अगर संविधान को जानना हो या पढ़ना हो, कॉन्स्टिट्यूशन को जानना हो या कॉन्स्टिट्यूशनल फीचर्स को जानना हो, तो हम आर्टिकल और अनुच्छेद वन से पढ़ेंगे कि आखिर किस प्रकार से Bharat का नाम Bharat रखा और India दोनों रखा गया। ठीक है, किस प्रकार से यह फेडरेशन और फेडरल स्ट्रक्चर, फेडरल सिस्टम, संघवाद की अवधारणा और fed federalism as a nature, as a characteristic of the Indian constitution को अपनाते हुए भी हमने अपने टाइटल में यूनियन रखा, not a federation. India is a union, not a federation. हम फेडरलिज्म की अवधारणा, संघवाद की अवधारणा को और इस कॉन्सेप्ट को एक्सेप्ट किया, लेकिन नाम में हम यूनियन लिखते हैं। ठीक है, तो वही हम यहाँ है India that is Bharat. हम लोग अनुच्छेद वन से इंडियन यूनियन के बारे में अब हम पढ़ना शुरू करेंगे और इसके टेरिटरीज मतलब भूभाग के बारे में। तो Article वन में कहा गया है India that is Bharat as a union of states. India that is Bharat as a union of states. कहने का मतलब है India एक मॉडर्न नेम है, मतलब India, सब लोग Bharat को India के नाम से जानते हैं, Bharat इसका प्राचीन नेम है, दोनों का मिक्सचर है। आप कह सकते हैं कि भाई ऐसा हुआ क्यों, हम आगे डिस्कस करेंगे, पहले इसे देख लेते हैं। India that is Bharat, union of state. Union मतलब संघ होते हैं, देखते हो किसान यूनियन होता है, ट्रेड यूनियन होता है, लेबर यूनियन होता है। यूनियन कई लोगों का समूह, संगठन। तो किसका संगठन? स्टेट्स का। स्टेट इन the sense राज्य का। तो Bharat मतलब India that is Bharat as a union of states, article one में यह बताया गया है। क्लियर हो गया? तो अब जब बात आती थी कि अगर कोई Article वन पढ़े, मतलब अगर इस लाइन को कोई पढ़ता है India that is Bharat as a union of states, तो इससे वह क्या समझता है? इससे उसे दो चीज समझ में आएगा। पहला नेम ऑफ the country और दूसरा टाइप ऑफ पॉलिटी, मतलब इस राष्ट्र का नाम क्या है। तो इसमें बताया गया India और Bharat दोनों इस देश के नाम है। क्लियर हो गया? Union of states मतलब डिफरेंट स्टेट्स का यूनियन है, इसका मतलब संघवाद की अवधारणा को वह स्वीकारता है। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में फेडरलिज्म है, कॉर्पोरेटिव फेडरलिज्म। ठीक है, तो टाइप्स ऑफ पॉलिटी इसको भी सिग्निफाई करता है India that is Bharat as a union of states. तो ये दो चीज हमें एक लाइन को पढ़ने के बाद हमें समझ में आता है। ठीक है, अब बात आती है कि इसका India और Bharat दोनों नाम क्यों पड़ा और कैसे पड़ा। देखिए, हर एक जगह कहीं भी आप जाएंगे, सिंपल सा आप एक एग्जाम्पल ले लो घर का, आपको मैं समझाने का प्रयास करता हूँ। एक सिंपल सा घर होता है, उसमें हस्बैंड वाइफ होते हैं, चिल्ड्रेन होते हैं। तो देखते हो कोई बच्चों का अलग मत होता है, इनफैक्ट हस्बैंड वाइफ में भी बहुत डिफरेंसेस होते हैं, कोई दादा दादी होते हैं उनके अलग मत होता है। तो कोई एक टॉपिक को लेकर एक ही घर में अगर आठ दस लोग हों तो उनके डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियन होंगे, डिफरेंट डिफरेंट विचार होंगे। हमारा तो संविधान सभा उस वक्त कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली तीन सौ लोगों से भी अधिक का उसमें, और उसके साथ साथ वो तो जितने मेंबर्स थे उसमें थे ही, साथ साथ वैसे लोग भी जो नहीं भी मेंबर्स थे, आम जनता, उसके भी कोई भी, जैसे कोई भी संविधान सभा या फिर अभी भी कॉन्स्टिट्यूशन में कोई बदलाव आते हैं या फिर कोई एक्ट और बिल आता है, तो जो मेंबर्स होते हैं वो तो अपने मत और अपने विचारों को रखते ही हैं, साथ साथ जनता भी उस ड्राफ्ट में कोई भी बिल आती है तो उसकी ड्राफ्टिंग की जाती है, उसके बाद उसमें सजेशन, ओपिनियन, विचार देते हैं। तो डिफरेंट जितने मत उतने विचार, जितने दिमाग होंगे, मतलब जितने लोग होंगे पर पर्सन के इंडिविजुअल अपना विचार होगा। तो कई लोगों ने कहा कि भाई अभी मॉडर्निटी की ओर बढ़ रहा है Bharat, Bharat का नाम जो है मॉडर्न नाम होना चाहिए, इंग्लिश नाम होना चाहिए, क्योंकि मतलब Bharat का थोड़ा बाहर देश में मतलब अलग से ही रुतबा लगे। तो उन लोगों ने जो मतलब कह सकते हैं एक प्रकार से आप इस बात को जान लो कि जो लंदन वगैरह से पढ़ के आए थे ना, जो बड़े बड़े <laughs> लोग थे, वो वो चाहते थे कि Bharat का नाम India हो। और जो प्राचीन सभ्यताओं, जो प्राचीन मूल्यों में विश्वास करने वाले लोग थे, जो Bharat की सभ्यता पे गौरवान्वित महसूस करते हैं, ठीक है, वो चाहते थे कि हमारा देश का नाम Bharat हो। तो दोनों में मतलब बहस छिड़ गई। तो <laughs> सब लोगों ने कहा चलो दोनों रख लेते हैं। ऐसे Bharat का तो चार नाम है, आर्यावर्त भी कहते हैं, हिंदुस्तान भी कहते हैं, मतलब ठीक है, India भी कहते हैं, Bharat भी कहते हैं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में ये India that is Bharat, मतलब नया नाम भी हो गया, पुराना नाम भी आ गया, चलो दोनों खुश, मतलब मिक्स्ड करके, ठीक है, यूनियन ऑफ स्टेट हो गया, ठीक है। तो ये India that is Bharat, अब पता चल गया कि दोनों नाम कैसे पड़ा, India और भी Bharat भी, ठीक है। आगे है फ्रेज यूज किया गया है यूनियन ऑफ India.
इसके जगह पर होना चाहिए फेडरेशन ऑफ India, क्योंकि संघवाद की कॉन्सेप्ट को हमने स्वीकारा है। फेडरलिज्म एज अ कैरेक्टरिस्टिक जो है पूरे के पूरे India as a centre union, और उसके बाद तो अब तो खैर third tier of the government भी आ गई, पंचायती राज सिस्टम, मतलब डिवोल्यूशन ऑफ पावर हुआ ऊपर से नीचे, अप टू डाउन। तो Union of States को हम लोगों ने क्यों आ, मतलब एक्सेप्ट किया एज अ होना चाहिए यहाँ फेडरेशन ऑफ स्टेट, ठीक है। तो Union of State को इसलिए प्रीफर किया गया है। और यहाँ हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो कि कह सकते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, एक बहुत बड़े विचारक भी कह सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स भी थे, इनके विचारों से हम आपको अवगत कराऊंगा, अब बताऊंगा कि डॉक्टर भीमराव कहते हैं कि आखिर क्यों Bharat के जितने भी उस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमर थे, उन्होंने Union of States को as a India that is Bharat as a union of state को स्वीकारा और फेडरेशन ऑफ स्टेट को हटा दिया। मतलब यहाँ यूनियन की जगह पर फेडरेशन और फेडरेशन की जगह पर यूनियन, तो हम लोगों ने यूनियन को यहाँ लिखा, फेडरेशन नहीं लिखा, सिंपल सा। इसके दो प्रमुख कारण हैं। सबसे पहला कारण है कि Indian federation is not a result of an agreement. Bharat में जो फेडरेशन है, या Bharat के सिंपल सा एक एग्जाम्पल ले लो, आज दिल्ली है, यू पी है, हरियाणा है, पंजाब है, जम्मू कश्मीर हो, केरल हो, मणिपुर हो, त्रिपुरा हो, असम हो, सिक्किम हो, गोवा हो, या फिर तमिलनाडु, कोई भी स्टेट, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, जितने भी स्टेट हैं, ये राज्य हैं और यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है, अंडमान निकोबार हो, लक्षद्वीप हो, या फिर जो भी यूनियन टेरिटरीज हैं, वो यूनियन टेरिटरीज और स्टेट एक्चुअल में स्टेट है नहीं। स्टेट होने के लिए अपना कॉन्स्टिट्यूशन होना पड़ता है, अपना फ्लैग चाहिए और अपना रुपीज करेंसी, अपनी टेरिटरी, ठीक है, अपनी सरकार, अपने पीपल्स, ये सब स्टेट के पास। अब बताओ यू पी के पास या फिर तमिलनाडु के पास कौन सा फ्लैग है, कौन सी करेंसी है, कौन सी उसकी नेशनल आर्मी है? कुछ नहीं है। एक्चुअल में स्टेट्स का डिवीजन इसलिए किया गया ताकि हम प्रशासनिक सुव्यवस्था स्थापित कर सकें, प्रशासन को कार्यभार, जैसे देखो सेंटर दिल्ली में बैठेगी तो अब है एक म्यूनिसिपालिटी का काम है एक सड़क बनाना है, नाली खुदवाना है, तो अब वहां से सेंटर थोड़ी आपको बिल पारित करेगी जाओ भाई नाली बनाओ वहां का, संभव भी नहीं। इतनी वास्ट टेरिटरी है, ठीक है, इतने लंबे कोस्टल लाइन है, हिली एरिया है, पहाड़ी क्षेत्र है, रेगिस्तान है, प्लेन एरिया है, डेजर्ट एरिया है, माउंटेन एरिया है, तो सबके कुछ ना कुछ लोकल इश्यूज होते हैं, कुछ जियोग्राफिकल ऐसे कंडीशन। अब जैसे देखिए कुछ पॉलिसीज जो कि हिमाचल प्रदेश के लिए बनाए जाएंगे वो पॉलिसीज बिहार के लिए नहीं बनाए जाएंगे, बिहार में फ्लड अधिक आता है।
राजस्थान में फ्लड नहीं आता। तो अगर दिल्ली में बैठी सरकार नियम बनाएगी तो पूरे देश के लिए एक जैसा बनाएगी और वह एक जैसा लागू होगा, जो कि उसके लिए यूजलेस है। अब राजस्थान के लिए फ्लड का नियम क्या काम करेगा? तो इसलिए कुछ ऐसे सब्जेक्ट, कुछ ऐसे विषय और स्टेट को जियोग्राफिकल कंडीशन, लैंग्वेज के आधार पर जो है फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस, ताकि वो शासन व्यवस्था सही तरीके से चल सके और जो लोकल इशूज हैं, जो लोकल की समस्याओं का समाधान जो है लोकल लेवल पे हो सके, इसके लिए जो है डिफरेंट डिफरेंट छोटे बड़े स्टेट्स निर्धारित किए गए हैं, उसे बनाए गए। दूसरी बात है कि वो स्टेट मिलकर Bharat का निर्माण नहीं हुआ, बल्कि Bharat ने डिफरेंट डिफरेंट स्टेट बनाया। वही कहा जा रहा है यहाँ कि यह जो है परिणाम जो निकला है फेडरेशन का या यूनियन का, यह कोई एग्रीमेंट के तहत नहीं हुआ है। एक एग्रीमेंट था भी जम्मू कश्मीर का, उसे धारा तीन सौ सत्तर एब्रोगेट करके वो खत्म हो चुका है। तो इसकी कोई स्पेसिफिक एग्रीमेंट नहीं हुआ कि भाई यूपी वाले ने दिल्ली के साथ एग्रीमेंट किया हो, या फिर जैसे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन हुआ था उनके साथ जम्मू कश्मीर वालों राजा हरि सिंह के साथ, वैसा किसी के साथ नहीं हुआ। तो कहने का मतलब है India अपने आप में, अगर India की ज्योग्राफिकल फीचर्स देखोगे तो इसकी एक कल्चरल नेशनलिटी है India की। जो आप असम के कामाख्या में संस्कृत बोले जाते हैं, वही कच्छ धरतूर जो है एकदम द्वारिका में भी संस्कृत बोले जाते हैं। जो जम्मू कश्मीर की कह सकते हैं कि पर्वतों पर जो कश्मीर का कह सकते हैं कि कश्मीर भले ही बोली हो, लेकिन वहाँ की जो संस्कृत या संस्कृत जो है ना, जो वहाँ के मंदिरों और मठों में बोले जाते हैं, वही सुदूर रामेश्वरम में भी बोले जाते हैं। Sanskrit as a link language, कहने का मतलब है कि हम सांस्कृतिक रूप से पूरे के पूरे एक Bharat के लोग हैं। तो है कि Indian federation is not an result of an agreement. तो यह कोई एग्रीमेंट का परिणाम के रूप में Bharat तैयार नहीं हुआ। जैसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को देखोगे तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में डुअल सिटीजनशिप है। वहाँ की जैसे एक स्टेट है कैलिफोर्निया, तो कैलिफोर्निया है, सिलिकॉन वैली, तो कैलिफोर्निया वगैरह का भी एक फ्लैग है, उसकी भी एक आपको I D card होता है। और Bharat की नेशनलिटी सिर्फ सिंगल सिटीजनशिप है, सिर्फ Bharat का, चाहे आप गुजरात के हो, महाराष्ट्र के हो, तमिलनाडु के हो, मणिपुर को हो, या फिर अरुणाचल प्रदेश के हो, सिक्किम के हो, आपको एक ही नागरिकता मिलेगी, वो Bharat की है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में क्या है, जिस भी स्टेट के हैं उस स्टेट की नागरिकता हुई और फिर एक यूनाइटेड स्टेट की नागरिकता हुई। तो वहाँ जितने भी स्टेट्स थे वो आपस में मिलकर एक एग्रीमेंट करते हैं, फिर वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका बनती है। Bharat में ऐसा नहीं है, Bharat ऑलरेडी मतलब जो है अपने एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए वो डिवाइड किया है, कोई एग्रीमेंट फेग्रीमेंट नहीं हुआ है।
दूसरा, state have no right to secede from federation, और कोई राज्य को यह अधिकार भी नहीं है कि वह Bharat से अलग हो सकता है। इनडिस्ट्रक्टिबल कहने का मतलब है कि जैसे जम्मू कश्मीर में होता था ना कि हम अलग देश बनाएंगे, मतलब सब अब खत्म हो चुका है। तो कहने का मतलब है कि कोई भी Bharat का जो अभी अभिन्न हिस्सा है, जो टेरिटरी है, वो कोई भी कल जाकर क्लेम नहीं कर सकता कि हम एक इंडिपेंडेंट राज्य बनना चाहते हैं, हम इंडिपेंडेंट नेशन बनना चाहते हैं, और Bharat सरकार या फिर इस राष्ट्र के लोग ऐसा होने भी नहीं देंगे। ठीक है, तो उन्हें Bharat के और इस यूनियन से अलग होने का कोई भी अधिकार नहीं है। ये क्लियर हो गया। तो India that is Bharat, union of states. ठीक है, और क्यों जो है हम फेडरेशन की जगह यूनियन एज ए टर्म को हम संविधान में इंगित किए हैं या लिखे हैं। क्लियर हो गया जी। तो ये पहला जो है ना इंट्रोडक्शन था, एक प्रकार से कह सकते हैं Article -1 का, या फिर यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज, जो हम एक नए चैप्टर को प्रारंभ किए हैं Indian Polity by Laxmikant के माध्यम से। तो इसके अभी डिफरेंट डिफरेंट इंपॉर्टेंट जो फीचर्स हैं या फिर जितने भी इसके अंदर अभी Article -1 टू सबको डिफरेंट डिफरेंट वे में हम अच्छे से इसके कलपुर्जे खोलकर छोटे छोटे सब पार्ट्स में हम लेकर समझने का प्रयास करेंगे। तो ये पूरा का पूरा क्लियर हो गया कि आखिर क्यों हम India और Bharat को जो है Union of States कहते हैं, not a federation of state, और इसका नाम India और Bharat दो नाम कैसे पड़ा। ठीक है, तो आज के लिए इतना है। अगर ये क्लास से आप मतलब कह सकते हैं ना कि आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। Also comment in the comment box, कोई query suggestion advice you may और comment in the comment box. Thank you once again, have a great day.